नमस्कार, इस महत्वपूर्ण कारकम में देश भर से जुड़े सभी राजपाल महोदय, लेप्रिनन गवर्नर्स, केंद्रिय मंत्रि मंडल के मेरे साथी घान, रिजर्ब बैंक के गवर्नर, राज्यों के मुख्य सचीव, अलग-अलग इंडिस्ट्री एस्सेशेशन से जुड़े साथी घान, स्टार्ट अप, फिंटेक के दुनिया से जुड़े मेरे इवासाथी, बैंकों के वरिष्ट अधिकारी गण, और मेरे प्यारे भाईयों और भेहनों, आज देश डिजिटल गवर्नेंस को एक नया आयाम दे रहा है, ए रुपी वाउचर देश में डिजिटल टांजेक्शन को, डिबीटी को और प्रभावी बनाने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है, इस से तारगेटेड, ट्रांस्परंट और लिकेट फ्री डिलिवरी में सभी को बड़ी मदद मिलेगी, 21 वी सदी का भारत, आज कैसे आधुनिक टेक्नोलोजी की मदद से आगे बढ़ रहा है, टेक्नोलोजी को लोगों के जीवन में से जोड रहा है, इ रुपी उसका भी एक प्रतीख है, और मुझे खुशी है कि ये शुरुवात उच समय हो रही है, जब देश आजाजी के 75 वर्ष पर अम्रुत महवत्सव मना रहा है, और ऐसे समय में देश ने फुचरिस्टिक रिफॉर्म का एक और एहम कदम बढ़ाया है, साथियों, सरकार ही नहीं, अगर कोई सामान्य संसा या संगठन किसी के इलाज में, किसी की पढ़ाई में या दूसरे काम के लिए कोई मदद करना चाहता है, तो हो कैश के बजाए यी रुपी दे पाएगा, इससे सुनिश्चित होगा कि उसके द्वारा दिया गया धन, उसी काम में लगा है, जिसके लिए वो राशित दी गई है, अभी शुरुवाती चरण में, ये योजना देश के हिल्ट सेक्टर से जुड़े बेनिफीट्स पर लागू की जा रही है, मान लीजिए, कोई और्गिनाजेशन, सेवा भाव से, सरकार, भारत सरकार के द्वारा जो मुप्त वैक्सिन दी जा रही है, उसका लाब लेना नहीं चाहता है, लेकिन जो प्रावेट अस्पतालों में, जहां कुछ कीमत दे करके वैक्सिन चल रही है, उसमें देना भेजना चाहता है, अगर वो सो गरीबों को वैक्सिन लगवाने के उसकी इच्छा है, तो वो उन सो गरीबों को ई रूपी वावचर दे सकता है, ई रूपी वावचर ये सुनिश्च करेगा, कि उसका इस्तेमाल वैक्सिन लगवाने में ही हो, किसी और काम में नहीं, समय के साथ इसमें और भी चीजें जुड़ती चली जाएगी, जैसे कोई किसी के इलाज पर खर्च करना चाहता है, कोई टीबी के मरीज को सही दवाओं और भोजन के लिए आर्थिक मदद देना चाहता है, या फिर बच्चों को, गर्बबती महलाओं को, भोजन और परियावरण से जुड़ी दूसरी सुविधाय पहुचाना चाहता है, तो इ रूपी उनके लिए बहुत मददगार साबित होगा, यानि इ रूपी एक तरह से परसन के साथ साथ परपज स्पेसिपिक भी है, जिस मकसद से कोई मदद या कोई बेनिफिट दिया जा रहा है, वो उसी के लिए प्रयोग होगा, ये इ रूपी सुनिश्चित करने वाला है, कोई अब अगर चाहेगा कि वो वृद्धास्रम में 20 नए बेड लगवाना चाहता है, तो इ रूपी वावचर उसकी मदद करेगा, कोई किसी चेत्र में 50 गरीबों के लिए भोजन की विवस्ता करना चाहता है, तो इ रूपी वावचर उसकी मदद करेगा, अगर कोई गौशाला में चारे की व्यवस्ता करना चाहता है तो ई रूपी वाउचर उसकी भी मदद करेगा इसे अबर अगर राष्ट्रिय प्रेक्ष में देखें तो अगर सरकार द्वारा किताबों के लिए पैसा भेजा गया है तो ई रूपी ये सुनिशित करेगा कि किताबें ही खरीदी जाएंगए अगर यूनिफॉर्म के लिए पैसा भेजा है तो उससे यूनिफॉर्म ही खरीदी जाएंगर सब्सेडाइज खात के लिए मदद की हैं तो वो खात खरीदने के लिए ही काम आए गर्बवदी महलाओं के लिए दिये गए कैश्व से सिर्फ पोशक आहार ही खरिदा जा सके यानि पैसा देने के बाद हम उसका जो इस्तेमाल चाहते हैं ये रूपी वावचर उसे सिद्ध करेगा साथियों पहले हमारे देश में कुछ लोग चाहते थे कि टेकनोलोजी और वो कहते भी थे कि टेकनोलोजी तो केवल अमीरों की चीज है । भारत तो गरीब देश है इसलिए भारत के लिए टेकनोलोजी का क्या काम के जब हमारी सरकार कि टेकनोलोजी को मीशन माने की बात करती थी तो बहुत से रह ज pra inductee कुछ खास किसम के एक्सपर्स उस पर सवाल खड़ा करते थे लिकिन आज देश ने उन लोगों की सोच को नकारा भी है और गलत भी साबित किया है आज देश की सोच अलग है नहीं है आज हम टेक्नोलोजी को गरीबों की मदद के उनकी प्रगती के एक टूल के रुप में रही है आज दुनिया देख रही है कैसे भारत में टेक्नोलोजी पारदर्शीता और इमानदारी ला रही है कैसे टेक्नोलोजी नए अवस्वरों को पड़ा करने में उन्हें गरीबों को सुलब बनाने का काम कर रही है और कैसे टेक्लोनोजी सरकार और लाल फिता साही पर सामान्य मानवी की निर्भरता को कम कर रही है। व्यवस्ता के लिए वर्षों मेहनत की हैं। जब जैम को शुरू किया गया था तब बहुत से लोग इसके महत्व को नहीं समझ पा रहे थे। लेकिन इसकी एहमियत को हमने लॉकडाउन के समय देखा। जब दुनिया के बड़े बड़े देश परिशान थे कि लोगडाउन में कैसे अपने गरीबों की मदद करें। लेकिन भारत के पास एक पूरी व्यवस्ता तैयार थी है। दूसरे देश अपने यहां के पोस्ट आफिस और बैंक खुलवा रहे थे। तो वहीं भारत महिलाओं के बैंक खातों में सीधे आर्थिक मदद भेज रहा था। भारत में अब तक डारेक बैनिफिट ट्रांसपर के जरिये करिब साड़े सत्रह लाक करोड रुपिये सीधे लाभारतियों के खातों में बेजे जा चुके हैं। आज केंद्र सरकार तीन सो से जादा योजनाओं का लाभ डिबीटी के माधियम से डायरेक बैनिफिट ट्रांसपर के माधियम से लोगों तक पहुचा रही है। लगबग 90 करोड देशमाचियों को इसके तहट किसी ने किसी रुप में लाभ हो रहा है। राशन हो, LPG गैस हो, इलाज हो, स्कॉलर्शिप हो, पैंशन हो, मजदुरी हो, गर बना ले के लिए मदद हो। ऐसे अनेक लाभ DBT से मिल रहे हैं। PM किसान सम्मान निधी के तहट 1,35,000 करोड रुपिये सीधे किसानों के बैंक एकाउंट में पहुचाए गए हैं। इस बार तो किसानों से जो गेहूं की सरकारी खरीद हुई हैं, उसका लगभग 85,000 करोड रुपिये सीधा किसानों के बैंक खातों में ही ट्रास्पर किया गया है। इन सारे प्रयोगों का बहुत बड़ा लाब ये हुआ है कि देश के करीब करीब पौने दो लाग करोड रुपिये से अधीक गलत हाथों में जाने से बचे हैं। साथियों, भारत आज दुनिया को दिखा रहा है कि टेकनलोजी को एड़ अप करने में उससे जुड़ने में वो किसी से भी पीछे नहीं है। इनोवेशन्स की बात हो, सर्विस लिलिवरी में टेकनलोजी के इस्तमाल हो, भारत दुनिया के बड़े देशों के साथ मिलकर गलोबल लीडर्शिप देने की ख्षमता रखता है। पिछले साथ सालों में भारत ने अपनी प्रगती को जो गती दी है, उसमें टेकनलोजी के सही इस्तवाल की बड़ी भूमिका है। आप सोचिए, क्या आठ दस साल पहले किसी ने कलपना की थी, कि टोल बूत पर करोडो गाडिया बीना किसी फीजिकल ट्राजिक्शन के लेंदेन से निकलेगी। आज के फास्ट्रेक्श से ये संबव हुआ है। क्या आठ दस साल पहले किसी ने सोचा था कि दूर सुदूर गाउं में बैठा कोई हस्त सिल्पी अपने प्रोड़क्ट दिल्ली के किसी सरकारी दपतर में सीधे बेज पाएगा। आज जेम यानि गवर्मेंट इमार्केट प्लेस पॉर्टल से ये मुम्किन है। क्या आठ दस साल किस पहले किसी ने सोचा था कि हमारे सर्टिफिकेट्स, डॉक्यमेंट्स हर समय डिजिटली हमारी जेम में होंगे और हर जगह एक क्लिक पर इस्तिमाल होग पाएंगे। आज ये डिजी लॉकर से मुम्किन है। क्या आठ दस साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में MSME सेक्टर के उध्यमियों को सिर्फ 59 मिनिट में लोन एप्रू हो पाएगा। आज भारत में ये भी मुम्किन है। और इसी तरह आठ दस साल पहले क्या आपने सोचा था कि आप किसी काम के लिए एक डिजिटल वावतर भेजेंगे और काम हो जाएगा। आज ये भी ई रूपी के जरिये मुम्किन हो चुका है। मैंसे कितने ही उधान आपको गिना सकता हूँ। इस महमारी के दोरान भी देश ने टेक्निक की ताकत को महसूस किया है। आरोग्य सेतु एप का उधान भी हमारे सामने हैं। आज ये एप सबसे जादा डाउनलोडेड एप में से एक है। इसी तरह कोविन पोर्टल भी आज हमारे वेक्सिनेशन प्रोग्रेम में, वेक्सिनेशन सेंटर के चैन में, रेजिस्ट्रेशन में, वेक्सिन सर्टिफिकेट प्राप्त करने में देश वाज़्यों की बड़ी मदद कर रहा है। पुरानी व्यवस्ता चल रही होती, तो वेक्सिनेशन लगवाने के बाद सर्टिफिकेट के लिए दोड़ना पढ़ता रहोता ह। दुनिया के कई बड़े देशों में भी आज पेपर पर हाथ से लिख करके सर्टिफिकेट दिया जा रहा है। लेकिन भारत के लोग एक क्लिक में डिजिटल सर्टिफिकेट डाउनलोड कर रहे हैं। इसलिए आज भारत का कोविन सिस्टिम दुनिया के कई देशों को आकर्षित कर रहा है। भारत इसे दुनिया के साथ साजहा भी कर रहा है। साथियों मुझे याद है कि चार साल पहले जब भीम एप लॉंच किया गया था। तब मैंने कहा था कि वो दिन दूर नहीं जब अधिकाउज बिजनेस टांजिक्शन नोट और सिक्कों के बजाए डिजिटली होंगे। तब मैंने ये भी कहा था कि इस बड़लाव से सबसे अधीक गरीबों, बंचीतों, छोटे व्यापारियों, किसानों, आदिवास्यों का ससक्तिकर होगा, वो एमपावर होंगे। आज हम ये साक्षात अनुभव कर रहे हैं। हर महिने UPI ट्रांजेक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे हैं। जुलाई महिने में 300 करोड से अधिक ट्रांजेक्शन UPI से हुए हैं, जिसमें 6 लाग करोड रुपिय का लेंदेन हुआ है। आज चाय, जूस और फल सब्जी का ठेला लगाने वाले भी इसका उप्योग कर रहे हैं। वहीं भारत का रुपे काण भी देश का गवरो भड़ा रहा है। सिंगापूर भुटान में भी इसे लौंच किया जा चुका है। आज देश में 66 करोड रुपे काण है और देश में 1000 करोड रुपिय का ट्रांजेक्शन रुपे काण से भी हो रहा है। इस काण ने गरीब को भी शशक्त किया है। उसे इस भावना से भरा है कि वो भी अपने पास डेबीट काण रख सकता है। उसका इस्तिमार कर सकता है। साथियों टेकनलोजी कैसे गरीबों को सशक्त करती हैं। इसका एक और उदार हैं। PM स्वनिदी योजना हमारे देश में तो रेहडी पट्री वाले ठेला चलाने वाले भाई बहन हैं। उनके फाइनांचियल इंक्लूजन के बारे में पहले कभी नहीं सोचा गया था। अपना काम आगे बढाने के लिए उन्हें बैंक से मदद मिलना असंभव था। जब डिजिटल ट्रांजेक्शन की कोई हिस्ट्री ही न हो, कोई डॉक्यूमेंट न हो, तो बैंक से लोन लेने के लिए हमारे रेहडी पट्री वाले साथ ही पहला कदम भी नहीं बढ़ा पाते से। इसी को समझते हुए हमारी सरकार ने PM स्वन निदी योजना की शुरुवात की। आज देश के छोटे बड़े शहरों में 23 लाग से अधिक रेहडी पट्री और ठेले वालों को इस योजना के तहर मदद दी गई हैं। इसी कोरोना काल में करीब करीब 2300 करोड रुपिये उन्हें दिये गए हैं। ये गरीब साथी अब डिजिटल ट्रांजेक्शन कर रहे हैं और अपना लोन चुका रहे हैं। यानि अब उनके लेंदेन की एक डिजिटल हिस्ट्री बन रही है। PM स्वनिधी में ये व्यवस्ता की गई हैं कि 10,000 रुपे का पहला लोन चुकाने पर 20,000 का दूसरा लोन और दूसरा लोन चुकाने पर 50,000 का तीसरा लोन रहेडी पट्री वाले साथ्यों को दिया जाएगा। आपको जानकर खुजी होगी कि आँ सेंकडो, रहेडी पट्री और ठेले वाले भाई बैन अब तीसरा लोन प्राप्त करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। साथियों, देश में डिजिटल इंफ्राट्रक्चर और डिजिटल ट्रांजेक्शन के लिए जो काम पिछले 6-7 वर्षों में हुआ है, उसका लोहा आज दुनिया भी मान रही है। विशेशकर भारत में फिंटेक का बहुत बड़ा आधार तयार हुआ है। ऐसा आधार तो बड़े बड़े देशों में भी नहीं है। देश वाच्यों का पॉजिटिव माइंड सेट, फिंटेक्श सलुशन को एड़ाप करने की उनकी ख्षमता भी असीम है। इसलिए ये आज भारत के युवाओं भारत के स्टार्ट अप इकोसिस्टिम के लिए भी बहतरीन मोका है। भारत के स्टार्ट अप के लिए फिंटेक में अनेकों संभावना हैं। सात्यों, मुझे विश्वात हैं कि यी रूपी वाउचर भी सफलता के नए अध्याय लिखेगा। इसमें हमारे बैंकों और हमारे पेवेंट गेटवे का बहुत बड़ा रोल है। हमारे सैंकडों प्राइमेट अस्पतालों, कॉर्पोरेट्स, उद्योजगत, एंजियोज और दूसरे संस्थानों ने भी इसको लेकर बहुत रूची दिखाई हैं। मेरा राज्य सरकारों से भी आगरह हैं कि अपनी योजनाओं का सटीक और संपूनलाब सुनिश्चित करने के लिए यी रूपी का अधिक से अधिक उप्योग करें। मुझे विश्वास हैं कि हम सभी की ऐसी ही सार्थक साज़ेदारी एक इमानदार और पारदर्शी ववस्ता के निर्मान को और गती देगी। एक बार फिर सभी देश्वास्चियों को इस बड़े रिफॉर्म के लिए बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं। बहुत-बहुत सुबकामनाएं धन्यवाद।